नमस्कार दोस्तों, मैं dr.bhawani shankar अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज मेरे एपिसोड में चर्चा का विषय है rectal prolapse, यानी प्रोलैप्स ऑफ rectum, यानी गुदा द्वार का भ्रंश हो जाना, गुदा भ्रंश भी जिसे कहते हैं, मल द्वार का निकल जाना, इसे कांच निकलना भी कहते हैं देहाती भाषा में, गुदा भ्रंश भी कहते हैं, मल द्वार का भ्रंश भी कहते हैं, और ऐसे मेडिकल टर्म में बोला जाता है rectal prolapse, यानी गुदा द्वार का बाहर आ जाना, गुदा मार्ग का। इसमें कोई खास सिम्टम्स नहीं है। इसमें सिम्टम्स यही है कि किसी वजह से डायरिया, डिसेंट्री या कॉन्स्टिपेशन के वजह से आपका rectal prolapse हो गया है, मलाशय का कुछ हिस्सा बाहर आ रहा है, आप अपनी फिंगर से उसे पुश कर रहे हैं फिर भी वो बाहर आ रहा है, बार बार, हर बार बाहर आ रहा है या परमानेंट हमेशा बाहर ही रह रहा है, तो ऐसे केस में आप होम्योपैथ का सहारा लीजिए। होम्योपैथ में इसके लिए बेहतरीन दवाएं हैं। तो आइए दोस्तों, मैं एक एक करके चर्चा करूंगा कि किन किन दवाओं का किस सिम्टम्स पे इफेक्ट है और कैसे सिम्टम्स आप में हों गुदाभ्रंश में, rectal prolapse में, तो आप उसका लाभ ले सकते हैं और कैसे अपनी दवाएं सेलेक्ट कर सकते हैं। और सबसे बेहतर तो ये हो कि आप मेरी दवाओं को सुनिए ज़रूर, परंतु किसी अच्छे चिकित्सक के परामर्श के बाद ही खाइए। तो ऐसा है दोस्तों कि सबसे उत्तम दवा जो होता है rectal prolapse के लिए वो एलोज शोको होता है। एलोज शोको तभी आपके लिए उत्तम होगा जब आप देखेंगे कि स्टूल पास करने के बाद, rectal prolapse होने के बाद ठंडे पानी से वहाँ पर आराम मिलता हो और आपको मलत्याग करने में rectum के पास बहुत ही ज़्यादा दर्द और जलन हो, ऐसे केस में आप एलोज शोको का इस्तेमाल कर सकते हैं। एलोज शोको कैसे लेना है दोस्तों? Three to four drops twice a day with water. इसमें आप देखेंगे कि डायरिया, डिसेंट्री और कॉन्स्टिपेशन तीनों प्राय क्रम से मिलेंगे। और उसके बाद आप देखेंगे कि गुदा मार्ग में यानी rectum के पास बहुत ही ज़्यादा जलन और दर्द होता है, खिंचाव होता है। और ऐसे केस में आप एलोज शोको का इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह शाम लेना है तीन से चार बूंद। अब दूसरा गुदाभ्रंश rectal prolapse की अच्छी दवाओं में से दूसरी दवा कौन सी है? रूटाजी दोशो। रूटाजी दोशो को कब इस्तेमाल करेंगे दोस्तों? जब स्टूल बहुत ही कठिनाई से निकलता हो, यानी इतना कड़ा स्टूल है कि खांसने पे, खड़ा होने पे, बैठने पे किसी तरह से आप उसको निकाल रहे हैं। जहाँ बैठे हुए शौचालय के लिए वहाँ पर आप उठ बैठ करके, अपने को सीधा करके, कमर को सीधा करके, खांस के सूखा स्टूल किसी तरह से पास कर पा रहे हैं। और ऐसा केस अक्सर देखा जाता है कि जब गर्भवती महिलाएं प्रसव के बाद कॉन्स्टिपेशन को फील करती हैं और वैसे केस में जब वो जोड़ लगाती हैं तो उनका ही rectal prolapse कर जाता है, प्रोलैप्स ऑफ rectum हो जाता है। तो ऐसे केस में भी गर्भवती महिलाओं, प्रसव के बाद जो महिला वैसे परेशानी से पीड़ित हैं, rectal prolapse से जूझ रही हैं, उनके लिए भी रूटा दोषों की दवा बहुत ही कारगर होगी। और वैसे पुरुष जिनको कि खांसने से एक बहुत ही ज़्यादा ड्राई स्टूल है और जोर लगाने के बाद स्टूल पास करने के चक्कर में प्रोलैप्स ऑफ rectum हो गया है, गुदाभ्रंश हो गया है, तो ऐसे केस में रूटा का प्रयोग करना है दोस्तों। महिला पुरुष दोनों समान रूप से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Three to four drops twice a day with water.
तीसरी औषधि कौन सी है homeopathy में rectal prolapse के लिए दोस्तों? तो वो है पोडोफाइलम दोषो। पोडोफाइलम दोषों के सिम्टम्स क्या होंगे? इसके सिम्टम्स हैं कि इनके डायरिया डिसेंट्री में म्यूकस की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, आंव मिश्रित स्टूल यानी पैखाने में आंव की मात्रा बहुत ज़्यादा हो और बार बार स्टूल पास करने के लिए जाना पड़ रहा हो, कभी डायरिया हो रहा हो, कभी डिसेंट्री हो रहा हो और सब में म्यूकस की मात्रा बढ़ी हुई हो, तो ऐसे केस में यदि म्यूकस के कारण डायरिया डिसेंट्री के कारण rectal prolapse कर गया है, गुदाभ्रंश हो गया है, कांच बाहर आ गया है, तो आप उसमें पोडोफाइलम 200 की मात्रा three to four drops twice a day with water लें। दो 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 से तीन बूंद की मात्रा थोड़े से पानी में सुबह शाम लेना है दोस्तों। चौथी दवा है दोस्तों एसिड म्यूर 200 या म्यूरेटिक एसिड 200, जैसे ही बोलें एसिड म्यूर 200 के नाम से ये दवा आती है, दोनों नाम इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसा केस जिसमें पहले पाइल्स रहा हो, बवासीर रहा हो, अर्श का प्रॉब्लम पहले से रहा हो और उसके बाद गुदाभ्रंश हुआ हो, rectal prolapse हुआ हो, पाइल्स के साथ साथ गुदाभ्रंश हुआ है, rectal prolapse हुआ है, तब आप क्या करेंगे? तब आप लेंगे एसिड म्यूर 200, three to four drops twice a day. कभी कभी देखने को मिलता है दोस्तों कि पाइल्स है और वॉर्म इन्फेक्शन है, वैसा कृमि है, टेप वॉर्म, थ्रेड वॉर्म, जिसके कारण कि रेक्टल जो बाहर आ गया है rectum, उसमें इचिंग बहुत ज़्यादा हो रहा है। वैसे केस में इन दवाओं के साथ साथ आप टी एम वी क्यू का इस्तेमाल करेंगे, पंद्रह बूंद की मात्रा सुबह शाम थोड़े से पानी में। बात यह आती है दोस्तों, कितनी दवाएं मैंने बता दी, अब उनका सिम्टम मिलाना आपके लिए मुश्किल है, तो आप सोचेंगे कि इन दवाओं में से कोई एक दो दवा कॉमन बता दीजिए जिसका इस्तेमाल हम करें बिना सिम्टम मिलाए हुए। वैसे केस में एक टी एम भी कोई इस्तेमाल कीजिए, एक रूटा और एक एलोज, एलोज को दो सौ, रूटा दो सौ और टी एम वी क्यू मात्रा डोज मैंने बता दिया दोस्तों, उसी डोज में तीनों का इस्तेमाल करेंगे। ये त्रिक जो है, तीनों दवा जो है ये बहुत ही कारगर है और एक दूसरे का कम्प्लीमेंट्री है। इनको आप बगैर सिम्टम मिलाए हुए भी rectal prolapse में या प्रोलैप्स ऑफ rectum में इस्तेमाल कर सकते हैं, गुदाभ्रंश में इस्तेमाल कर सकते हैं, लाभ ले सकते हैं दोस्तों। इन तीनों दवाओं का कोई सिम्टम मिलाने की जरूरत नहीं, आप इसको ले सकते हैं। परंतु मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको किसी तरह की समस्या हो तो किसी अच्छे अनुभवी डॉक्टर के पास जाइए और इन दवाओं के बारे में पूछिए या मेरे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट करने के बाद ही दवा का इस्तेमाल करें दोस्तों। जय हिंद।